जय हिंद साथियों। चलिए दोस्त, आज लेकर आज हाजिर हैं हम चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप के फिर नेक्स्ट मोस्ट VVI Questions. तो दोस्त आज का क्वेश्चन है जो कि बीएड एग्जाम में ये भी क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, वो है टॉलमैन। एक वैज्ञानिक का नाम है जिसका नाम है टॉलमैन के चिन्ह अधिगमन सिद्धांत। यानी कि क्वेश्चन बोल रहा है कि टॉलमैन के चिन्ह अधिगमन सिद्धांत पर इसके शैक्षिक निहितार्थों सहित प्रकाश डालें। यानी कि साथियों टॉलमैन का एक चिन्ह अधिगमन सिद्धांत होता है, उसके बारे में ये क्वेश्चन बोल रहा है कि उस पर प्रकाश डालिए शैक्षिक निहितार्थों सहित। तो चलिए इसके आंसर को हम लोग फोकस करते हैं। तो आंसर कुछ हम लोगों का इस तरीके से है कि टॉलमैन के सिद्धांत में केवल गतियों का ही अधिगमन नहीं प्राप्त किया जाता है। मतलब कि टॉलमैन में, टॉलमैन के सिद्धांत में सिर्फ गति का अधिगमन नहीं किया जाता है, बल्कि चिन्ह का भी अधिगमन प्राप्त किया जाता है। यानी कि टॉलमैन एक ऐसे वैज्ञानिक थे जिन्होंने बताया था कि किसी भी बच्चों को ज्ञानवर्धक ज्ञान की बातें बताने के लिए कुछ चिन्हों का भी प्रयोग किया जाना चाहिए और, अ, करते भी हैं शिक्षक। तो इस तरीके से टॉलमैन ने चिन्ह अधिगमन सिद्धांत को, अ, भी दिया। फिर है टॉलमैन के सिद्धांत में ज्ञानात्मक व्यवहार को महत्व दिया गया है। बिल्कुल सही, यानी कि टॉलमैन के सिद्धांत में क्या दिया गया है तो ज्ञानात्मक व्यवहार, यानी कि ज्ञान से जुड़ी चीजें दी गई है। टॉलमैन, टॉलमैन के मत के अनुसार, टॉलमैन के मत के अनुसार इन नामों से पुकारा जाता है। यानी कि टॉलमैन का जो चिन्ह अधिगमन सिद्धांत है उनको भी अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे पहला है चिन्ह अधिगमन सिद्धांत, दूसरा है संभावना सिद्धांत, तीसरा है ज्ञानात्मक सिद्धांत। यानी कि टॉलमैन का जो चिन्ह अधिगमन सिद्धांत है या उनके मत हैं उनको निम्नलिखित नामों से पुकारा जाता है। तो ये तीन नाम हो गए हम लोगों का, ये तीन नामों से पुकारा जाता है। चलिए इसके आगे का आंसर देखते हैं। तो इसके आगे का आंसर कुछ इस तरीके से है। टॉलमैन का मत अधिगमन के चिन्हों का अवबोध पर बल देता है। मतलब कि टेले, टॉलमैन का जो मत अधिगमन का जो चिन्ह का अवबोध है, चिन्ह का जो सिद्धांत है वो अवबोध पर बल देता है। मतलब क्या कि, अ, जो जो बुद्धि उतना नहीं है, जैसे कि आप जानते होंगे छोटे बच्चों के अंदर ये जल्दी बुद्धि नहीं आता है तो उनको चिन्ह बतलाकर ही वह सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है। ये चिन्ह ही आवश्यकता की पूर्ति करते हैं, यानी कि जिन चिन्हों को बताया जाता है वही चिन्हों को देखकर बच्चों में ज्ञान ज्ञान की पूर्ति होती है, ज्ञान बढ़ती है। इनके अनुसार इनके अनुसार मतलब किन के अनुसार? टॉलमैन के अनुसार। व्यक्ति जब किसी किसी भी क्रिया का अधिगमन करता है तो सबसे पहले समस्या के समाधान हेतु अनेक तत्व एकत्र करते हैं। यानी कि जब आ, कोई व्यक्ति व्यक्ति जब किसी की भी क्रिया का अधिगमन करता है, यानी कि जब कोई व्यक्ति किसी क्रिया का अधिगमन करता है तो उसकी समाधान हेतु सबसे पहले उसकी समस्या का समाधान हेतु अनेक तत्व एकत्र करता है, यानी कि बहुत सारी चीज़ें एकत्र करती है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट, इन तत्वों को के अनुरूप हम प्रतिक्रिया करते हैं, यानी कि जो जो बच्चे लोग जो हैं उनकी समस्या होती है तो उन समस्या के समाधान हेतु बहुत सारे तत्व एकत्रित करते हैं और जिनके अनुरूप वे प्रतिक्रिया करते हैं। इस सिद्धांत की विशेषता इस प्रकार है, यानी कि इस सिद्धांत की जो विशेषता है वो निम्नलिखित है। तो पहला विशेषता क्या है? यह सिद्धांत संज्ञानात्मक, यानी कि ये जो सिद्धांत है वो संज्ञानात्मक पर आधारित होता है। यानी कि संज्ञानात्मक का मतलब होता है कि सबसे पहले ये सिद्धांत जो है उसके अंदर की मनोभावना को बढ़ाता है। किसी भी फिगर को देखकर बच्चे बहुत ललायित होते हैं, ये इस चीज़ का फिगर है, इस चीज़ का चित्र है। तो इस तरीके से इसमें चिन्ह आशा तथा लक्ष्यों का अन्वेषण करता है, यानी कि चिन्हों को देखकर बच्चे बहुत ही जल्दी चीज़ों को समझ पाते हैं। फिर दूसरा है, भौतिक विज्ञान में ग्रामाणु का विशेष महत्व है। इसका अनुकरण मनोविज्ञान में भी किया जाता है। यानी कि ये भौतिक विज्ञान में ग्रामाणु का विशेष महत्व है। ग्रामाणु का मतलब होता है कि बच्चों के अंदर क्या सीखने की मानसिकता है, ये बहुत जल्दी उभर कर आता है। तो इसका अनुकरण मनोविज्ञान में भी किया गया है। ये दूसरा पॉइंट था। तीसरा पॉइंट, सीखने वाला अनुक्रियाओं का अधिगम उद्दीपनों के प्रत्यक्ष ज्ञान के रूप में करता है। यानी कि सीखने वाला जो अनुक्रिया है, यानी कि सीखने वाला जो नर्व सिस्टम है, उसके प्रति उद्दीपन जो है बहुत ही प्रत्यक्ष ज्ञान के रूप में करता है, मतलब बहुत जल्दी सीख पाता है बच्चे।
चौथा है, व्यवहार का परिणाम लक्ष्य की पूर्ति होता है, यानी कि इसके वजह से व्यवहार के परिणाम का लक्ष्य जो है वो पूर्ति हो पाता है, पूरा हो पाता है। फिर है कि चिन्ह अधिगमन सिद्धांत, जो टॉलमैन है उनका चिन्ह अधिगमन सिद्धांत में और क्या बात बताया गया है, सो यहाँ लिखा हुआ है। टॉलमैन का मत शिक्षा में कतिपय धारणा की व्याख्या करता है, यानी कि टॉलमैन का जो ये चिन्ह अधिगमन सिद्धांत है इसमें इनका जो है मत शिक्षा के प्रति बोल सकते हैं कि धारणा की व्याख्या करना है, यानी कि शिक्षा के को कैसे और विकसित किया जाए, इसलिए इन्होंने टॉलमैन का सिद्धांत दिया जिसमें चिन्ह के बारे में बताया गया। अर्थात शिक्षक शिक्षक संज्ञानात्मक रचना, चिन्ह आदि शब्दों का प्रयोग नहीं करे तो बच्चों में अधिगमन का विकास नहीं हो पाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी टीचर अगर चिन्ह का प्रयोग नहीं करे तो उसके अंदर जो सीखने वाला गुण है या पढ़ने के प्रति जागरूकता हो सकती है तो ये नहीं आ पाएगा उसके अंदर। तो टॉलमैन के अनुसार क्या बताया गया कि उन लोगों का व्यवहार जो अधिगम प्राप्त करते हैं गति को अन्य तरीका श्रृंखला प्रदर्शित नहीं करता है, बल्कि यह प्रदर्शित करता है कि व्यवहार में बुद्धि का कार्य करती है। यानी कि उनके अनुसार, टॉलमैन के अनुसार ये बताया गया कि उन लोगों का व्यवहार जो अधिगम प्राप्त करते हैं, यानी कि उन लोगों का व्यवहार जो अधिगम प्राप्त करते हैं गति की अन्य तंत्रिका श्रृंखला प्रदर्शित नहीं करता। माने गति के और भी तरीके हैं जो उनको प्रदर्शित नहीं करता है, बल्कि यह प्रदर्शित करता है कि व्यवहार में बुद्धि, यानी कि यह प्रदर्शित करता है कि उसके व्यवहार में किस तरीके से बुद्धि का उपार्जन हुआ है, बुद्धि वो उसके अंदर डेवलप हुआ है। तो इस तरीके से साथियों ये था हम लोगों का टॉलमैन का चिन्ह अधिगमन सिद्धांत, जो कि बहुत ही VVI है। चिन्ह अधिगमन सिद्धांत बिल्कुल याद रखिएगा टॉलमैन का, टॉलमैन वैज्ञानिक का नाम है, तो ये टॉलमैन का चिन्ह अधिगमन सिद्धांत बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है साथियों, तो ये हम लोगों का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो दोस्त आज तक के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियोज में चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप के VVI question को लेकर। तो दोस्त आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।